Hello dear students, work power and energy का एक क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। अब force F vector three t i cap plus five j cap newton act on body due to which its position varies as S vector equal to two t square i cap minus five j. Work done by this force in first two second. ठीक, पहले तो इसमें डाटा लिख देते हैं, फिर की कंसेप्ट बताते हैं। फिर डाटा क्या क्या गिवन है, तो हमें गिवन है एक तो F vector three t i cap plus five j cap newton, और एक आपको एस वेक्टर दे रखा है यहाँ पे two t square i cap minus five j cap. अब इसमें जो फॉर्मूले यूज हो रहे हैं वो मैं आपको यूज बता रहा हूँ कि कौन सा फॉर्मूला आपको यूज करना है। ये की पॉइंट कह सकते हो इसका, और यही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ ध्यान देने वाला कि इफ अगर फोर्स कांस्टेंट हो तो work done by constant force F W बराबर F S cos theta, that means F vector dot S vector. ये यहाँ पे ये जो फोर्स है ना, ये जो फोर्स है ये वेरिएबल फोर्स है with time, variable force with time, इसीलिए ये वाला फॉर्मूला तो लगेगा ही नहीं। अब बच्चे इसमें यही गलती, गलती कर रहे हैं, गलती करते हैं कि F vector dot S vector करके वो वर्क निकाल ले, क्योंकि यहाँ पे फोर्स वेरिएबल नहीं है, वो कांस्टेंट नहीं है बेटा, इसलिए ये वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा। ठीक, दूसरा, इफ अगर एफ वेरिएबल हो, अब एफ कैसा हो, वेरिएबल, तो अगर ये फोर्स वेरिएबल हो तब work done by variable force W बराबर इंटीग्रेशन डी डब्ल्यू और integration F vector dot D S vector. D S vector होता है, F vector dot D S vector integration हो रहा होता है।
तो ये लगाएँगे बेटा इसमें, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। बस इतना सा कंसेप्ट है। तो डी एस वेक्टर चाहिए हमें, यहाँ पे है एस वेक्टर, तो now S vector is equal to two t square i cap minus five j cap. इसको डिफ्रेंशिएट कर दें with respect to t, D S vector निकाल लेते हैं डी टी, तो डिफ्रेंशिएट करें इसको, d over d t two t square i cap minus five j cap. तो d S over d t is equal to ये हो गया फोर टी आई कैप, और ये कांस्टेंट टर्म है इसलिए जीरो हो जाएगा। तो डी एस वेक्टर आ गया four T D T, D T को उधर ले आओ और आई कैप। एक तो ये डी एस वेक्टर ये, इसीलिए work done by variable force W बराबर इंटीग्रेशन डी डब्ल्यू बराबर integration F vector dot D S vector. Integration F vector की वैल्यू कितनी है, three t i cap plus five j cap dot D S vector की वैल्यू कितनी है, four t d t i cap और zero j cap, zero j cap ऐसे। तो डॉट प्रोडक्ट कर लो, डॉट प्रोडक्ट करना आता है होगा तो इंटीग्रेशन तो रहेगा ही रहेगा, twelve t square d t और डॉट जे का जे के साथ करेंगे तो जीरो हो जाएगा, आई के साथ किया ये आ गया। अब इसको इंटीग्रेट करो, बारह integration t square d t और लिमिट आएगी जीरो से दो सेकेंड, क्योंकि दो सेकेंड में फर्स्ट टू सेकेंड में वर्क डन पूछ रहा है, चलिए टाइम के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है तो लिमिट टाइम की रहेंगी, तो जीरो टू टू सेकेंड। अब ट्वेल्व टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, t by three divide by three और लिमिट जीरो टू टू। ये तीन से एक कट गया चार बार, तो चार तो ये हो गया, दो की पावर तीन माइनस जीरो की पावर तीन, तो चार इंटू आठ थर्टी टू जूल ये, इसीलिए वर्क डन जो आया वो थर्टी टू जूल है, ये इसका आंसर है। देखो ये तो इसका आंसर हो गया थर्टी टू जूल, और ये डिस्प्लेसमेंट है आपका यहाँ पे ध्यान देने वाला, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे इसमें, ये वाला, क्योंकि इसमें फोर्स कैसा है, वेरिएबल है, फोर्स वेरिएबल है, और जब ये फोर्स कांस्टेंट हो तब ये यूज होता है, और फोर्स वेरिएबल हो तब ये यूज होता है, है ना, इसीलिए हमने ये वाला फॉर्मूला यूज किया है। और इसके लिए डिस्प्लेसमेंट चाहिए, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डी एस, इसीलिए हमने उसको डिफरेंस करके पहले स्मॉल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट किया है, इसलिए इसका आंसर है बी। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, thank you.